नमस्कार, आप देख रहे हैं News World India. बहुत स्वागत है आपका jan ki baat में। jan ki baat में आज चार मुद्दों पर बात होगी। ये मुद्दे क्योंकि आज के सबसे अहम मुद्दे हैं। मेरे साथ मौजूद हैं News World India के editor in chief harish aswal ji। बहुत स्वागत है आपका jan ki baat में हरीश जी।
नमस्कार।
तो आज चार मुद्दों पर बात होगी। ये चार मुद्दे वो हैं जिस पर बात करना बेहद ज़रूरी है, क्योंकि आज इन चार मुद्दों को आप तक पहुंचाना बेहद ज़रूरी है। सबसे पहले हम बात करेंगे दिल्ली की। दिल्ली वासियों को केजरीवाल का एक बड़ा तोहफा कहें या राहत कहें मिलने जा रही है। हरीश जी, अगर देखा जाए तो अरविंद केजरीवाल कभी हाथ खड़े कर देते हैं, लेकिन कई बार हमने देखा है कि वो मदद के लिए भी बहुत जल्दी आगे आ जाते हैं।
बिल्कुल बिल्कुल। कल हमने केजरीवाल जी के ऊपर कुछ बात की थी, शायद उन्होंने हमारे हमारी बात सुनी और सुनने के बाद उन्होंने फिर से वैसे ही कि कल उन्होंने ऐलान कर दिया कि भाई जितने ऑटो रिक्शा वाले हैं या रोज़ के रोज़ के दिहाड़ी मजदूर लोग हैं उनको पाँच पाँच हज़ार रुपये देने का उन्होंने वादा किया, जो अकाउंट में उन्होंने शायद आज डाल भी दिए हैं। इसी तरह से उन्होंने अपने आप को फिर से बैकफुट पे लेते हुए उन्होंने कहा कि भैया जो भी राशन कार्ड धारक हैं उनको भी हम दो महीने का राशन फ्री ऑफ कॉस्ट देंगे। ठीक है, तो उन्होंने कहीं ना कहीं पे पहल ये भी करी। आज अच्छे अच्छी बात और ये करी, आज उन्होंने जो हमने कल बोला बोला था कि कल वो राजनीति कर जाते हैं एक बार बारी, आज उन्होंने इस शब्द को पकड़ते हुए बोला भैया मुझे राजनीति नहीं करनी है, राजनीति ना हो, सभी दल साथ मिलकर काम करें, इससे कोरोना का, काल से हमें साथ मिलकर निपटना है। तो आज हमारी बातों का असर उनके ऊपर शायद कहीं कहीं ना कहीं हुआ है और हमें बड़ी खुशी है कि हम जिन पॉइंट्स पे बात करते हैं वो पहुंच रही है उन तक, तो अच्छी बात है ये।
बिल्कुल, और पॉजिटिव खबर तो है ही, लेकिन हरीश जी क्या ऐसा हो सकता था कि अगर दो हफ्ते पहले केजरीवाल ये ऐलान करते तो जो मजदूर थे जो चले गए हैं, जिन्होंने पलायन किया है, वो रुक जाते, क्योंकि मुफ्त राशन और फिलहाल लॉकडाउन में राशन की सबसे ज़्यादा ज़रूरत है।
देखिए, अब इसमें इसमें केजरीवाल जी को भी नहीं पता कि मैं आगे अगले हफ्ते क्या करने वाला हूँ, उनको कल का नहीं पता अभी मैं कल क्या होने वाला है, पर एटलीस्ट वो कम से कम अब जन की बात सुन के, लोगों की बात सुन के कुछ तो एक्शन ले रहे हैं, तो धीरे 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 करके ही होगा। और जिस तरह से उन्होंने एक्शन लिए हैं कि पाँच पाँच हज़ार रुपये दे रहे हैं ऑटो रिक्शा वालों को, का, सभी कार्ड धारक को दो महीने का राशन दे रहे हैं, तो आगे भी मोमेंट्स आएंगे उनके पास, धीरे धीरे होगा। अब उस टाइम तो उन्होंने नहीं सोचा होगा कि मैं एक हफ्ते बाद और लॉकडाउन करूंगा या बढ़ाऊंगा इसको, या अभी और क्या होने वाला है वो भी नहीं पता। दो महीने का राशन दे रहे हैं फ्री, तो इसका मतलब ये नहीं है कि दो महीने का लॉकडाउन वो कंफर्म कर रहे हैं, ये नहीं है। उनको यह है कि भाई जिन लोगों की जो पटरी से उतर गए हैं उन लोगों को वो आगे ला के थोड़ा सा कोशिश कर रहे हैं कि उनको किसी तरह से भी मदद हो पाए, कि उतनी तो नहीं हो पाएगी जितना वो कमा रहे थे, बट उतनी हो पाएगी जितनी कि कम से कम उनके घर पे राशन की दिक्कत ना हो। तो ये अच्छी बात है उनकी आज।
बिल्कुल, ये बहुत ही अच्छी खबर है आज की जो दिल्ली से आई है। इसके अलावा लेकिन हरीश जी, बंगाल से बहुत आज ऐसी तस्वीरें आई हैं जिन्हें देखकर डर लग रहा है। अभी दो दिन पहले ही नतीजे आए और उसके बाद हमने देखा कि चारों तरफ हाहाकार मचा हुआ है, टीएमसी जीत गई है, ममता बनर्जी एक बार फिर से सत्ता संभालने के लिए पूरी तरह से तैयार हैं, लेकिन जो तस्वीरें कल से वहां सामने आ रही हैं वो डर पैदा कर रही हैं कि आखिर क्यों इस राजनीति के चक्कर में हम और आप जैसे लोग आपस में क्यों लड़ रहे हैं, क्यों आगजनी कर रहे हैं, क्यों एक दूसरे को मार रहे हैं।
अब लोगों को थोड़ा सा तो ये समझना पड़ेगा कि भैया देखिए, नेता तो चले गए हैं, जो वहाँ आए थे कैंपेनिंग करी, उड़ के चले गए हैं, दिल्ली आ गए, कहीं आ गए, है ना। अब जो लोग वहाँ आपस में लड़ रहे हैं उनको भाईचारे की तरह रहना चाहिए। हार जीत पार्टियों की होती है, हम लोगों को सोचना चाहिए कि जो हम लोग वहाँ के रहने वाले हैं या वो लोग जो वहाँ के रहने वाले हैं, उनको समझना चाहिए कि हमें आपस में लड़ना नहीं है, अब हमारे को आगे चलना है। कोई भी राजनीतिज्ञ आपको एक पैकेज दे सकता है, ना कि आपके घर के रोज़ के राशन ला सकता है, रोज़ के आपकी रोज़मर्रा की चीज़ें आपके साथ नहीं मुहैया करा सकता। तो ये मिलकर चलना चाहिए। ये जो आगजनी हो रही है, आप एक दूसरे के कैंप को आग लगा रहे हो, ये सब कर रहे हो, गलत है। आपको हिंदू मुस्लिम को मिलकर चलना चाहिए। हिंदुस्तान है, हिंदुस्तान के अंदर सभी को साथ में मिलकर चलना है। कहीं नहीं लिखा है कि ये हिंदुओं का है या कहीं नहीं लिखा है ये मुसलमानों का है, है ना, ये हम सब का है, इसको आप समझिए, है ना। ये कहीं ना कहीं पे इन लोगों को ये बड़ी दिक्कत है कि राजनीतियों के चक्कर में आ जाते हैं, उनको उनको हार का मलाल है तो वो अपने लोगों को भड़काते हैं या जो भी कर रहे हैं वो गलत कर रहे हैं, है ना। इनकी बातों पे ना आए, मैं सबसे अपील करूंगा, इनकी बातों पे ना आए, अपने घर परिवार को देखें, जो समय चल रहा है उस समय के हिसाब से अपने घर परिवार को पहले देखें, इन राजनेताओं के चक्कर में ना आए। आपने वोट दे दिया, आपका काम खत्म हो गया, एक आपके एक सरकार बन चुकी है, अब उसका उसका आप काम देखिए, अच्छा करती है तो उसको आगे सपोर्ट कीजिए, ख़राब करती है तो अगले पाँच साल में फिर बदल दीजिए, है ना। तो आप इनके चक्कर में क्यों पड़ रहे हैं, मेरे को ये समझ नहीं आ रहा। लोगों को थोड़ा सा अपनी मानसिकता बदलनी पड़ेगी और आगे इन चीज़ों को थोड़ा ध्यान में रखें।
लेकिन एक चीज़ हम देख रहे हैं हरीश जी इसमें कि हिंदू मुस्लिम की जो राजनीति है बंगाल में वो कहीं ना कहीं ख़त्म नहीं हो रही है। बहुत कोशिश की गई इस बार जब हमने चुनावी फिजा देखी तब हमने देखा कि ममता बनर्जी जय श्री राम के नारे तो नहीं लगा रही हैं, लेकिन वो शिव की पूजा ज़रूर कर रही हैं।
अब देखिए, जय श्री राम के नारे लगाए ना लगाए, शिव जी की पूजा करे, मस्जिद जाए, कहीं भी जाए, उससे क्या फ़र्क पड़ता है, है ना। कौन कहता है कि मतलब जय श्री राम का नारा लगाने से आप हिंदू हो जाओगे और मस्जिद में, मस्जिद के आगे जाओगे तो आप मुसलमान नहीं कहलाओगे? ये सब चीज़ें क्या हैं? मैं तो बोलता हिंदू, हिंदू एक ऐसा वर्ड है, मैं मतलब इसमें मुस्लिम्स को कुछ कहूँगा नहीं इसमें, मगर हिंदू के साथ क्या है कि अगर मस्जिद के सामने से भी गुजरता है ना तो उसका सर ऑटोमेटिकली झुक जाता है। तो राम नाम तो हमारा अपना है, शिव जी भी हमारे अपने हैं। जब हम मस्जिद के सामने से गुजरते हैं तो वहाँ भी अपना सर झुकाते हैं। तो इस पर बुराई कहाँ है? इसमें बुराई, वो लोग क्यों ऐसा करते हैं मुझे समझ नहीं आता है कि मैं जी राम नाम नहीं लूँगी, मैं शिव जी का नाम लूँगी। अरे किसके अवतार है भैया वो? पढ़ो तो सही पहले, पूछे पीछे जाके अवतार किसका है, है ना, शिव के अवतार है।
शिव के ही
आप बोलते मैं शिव जी का, अरे भैया तुम कहाँ की राजनीति कर रहे हो? पर एनीवेज जो लोग इनके बातों में आ जाते हैं, मूर्ख बन रहे हैं, तो उनका कोई वो नहीं है। हिंदू मुस्लिम के चक्कर में पड़ते हैं, मेरे को तो समझ नहीं आया कभी, पर्सनली मुझे समझ नहीं आया।
बिल्कुल, लेकिन कहीं ना कहीं ये चिंताजनक तस्वीरें हैं। Twitter पर बहुत सारी चीज़ें अपलोड कर दी जाती हैं, कुछ वीडियोस, तो पर्सनली अगर हरीश जी मैं कहूँ तो ऐसी चीज़ें अपलोड नहीं करनी चाहिए, इससे और ज़्यादा जो हिंसक चीज़ें हैं वो बढ़ती है।
अरे अच्छा किया ना, आज Twitter पे अपलोड किया था, हमारी कंगना रनौत ने कुछ करा था उसको ब्लॉक कर दिया गया, बहुत अच्छा किया। अरे भैया तुम भड़काने के लिए Twitter जो हैंडलर है, ये Twitter जो है ये किसके लिए है? ये ये सूचना देने के लिए, अपने विचार सुविचार रखने के लिए, अपने मन की भड़ास निकालने के लिए Twitter थोड़ी बना है भाई। Twitter पे आप अच्छे विचार करो, अच्छी कोई बात है उसको सर्कुलेट करो, ये थोड़ी कि हिंदू मुस्लिम करने के लिए आपका Twitter. बहुत अच्छा किया Twitter ने उनको ब्लॉक कर दिया। अगर कुछ भी गलत बोलेंगे, कोई भी गलत बोलेगा, मैं भी गलत बोलूँगा, मुझे भी ब्लॉक कर दिया जाए कल। मगर ऐसा नहीं कि मतलब आप उसका मिस यूज़ करें। मिस यूज़ करा है तो उन्होंने Twitter ने अपना काम किया आज, बढ़िया।
बिल्कुल ऐसा होना भी चाहिए, क्योंकि इससे कहीं ना कहीं अपनों का दर्द भी झलकता है, साथ ही साथ हिंसा जो है और ज़्यादा बढ़ती हुई नजर आती है। हम हिंसा को प्रमोट कर रहे होते हैं। इसके अलावा आज खेल जगत से एक बहुत बड़ी खबर सामने आई थी, वो ये कि इस दौरान दिल्ली में या मैं कहूँ कई राज्यों में लॉकडाउन जैसी प्रक्रिया चल रही है। कहीं पर वीकेंड लॉकडाउन है, कहीं पर पूरा पूरा वीक लॉकडाउन है, कहीं पर नाइट कर्फ्यू है, कहीं पर पंद्रह दिन का लॉकडाउन हो चुका है, अगर मैं बिहार की बात करूँ तो। तो लेकिन यहाँ पर एक जरिया था कि लोग आईपीएल मैच देख रहे थे आसानी से।
हाँ जी, हाँ जी, बिल्कुल। आईपीएल मैच देख रहे थे, शाम को थोड़ा एंटरटेनमेंट भी हो जाता था, काफ़ी लोग व्यस्त हो जाते, बच्चे व्यस्त हो जाते थे, महिलाएं भी आजकल मैच देखने लगी थी, उनका भी इंटरेस्ट बड़ा बढ़ गया था इसमें। और पुरुषों के लिए तो खैर था ही एंटरटेनमेंट इस टाइम पे, और उन लोगों के लिए बुरी खबर, पर मैं बोलूँगा इसके अंदर भी अच्छा ही ढूंढ लो। और मी टाइम मिल गया आप लोगों को, फैमिली टाइम बिताएं, है ना, बच्चों को कुछ नए एक्टिविटीज़ करें, कुछ नया करें, कुछ आपको गॉड ना बार बार ही कुछ बुरे के साथ कुछ अच्छा भी दे रहा है। ये समय आपको दोबारा नहीं मिलेगा, दोबारा आए भी ना किसी की लाइफ में ऐसा समय। पर इसके साथ साथ आपको अपने फैमिली के साथ जो कभी आप सोचते ना यार मैं टाइम नहीं मिलता मुझे, मैं अपनी फैमिली को नहीं दे पा रहा हूँ, मैं नहीं कर पा रहा हूँ, आज वो सब आपके सब क्वेश्चन ख़त्म हो रहे हैं। आप करिए इसको, मी टाइम बिताइए। क्रिकेट, क्रिकेट नहीं है तो क्या हो गया, घर में सेल्फ एंटरटेनमेंट करिए, है ना, बच्चों के साथ कुछ बहुत कुछ कर सकते हैं।
हरीश जी, आपकी भी फैमिली है, अगर कुछ ऐसा साझा करना चाहें कि इस लॉकडाउन के समय में आप कैसे अपनी फैमिली के साथ समय बिता रहे हैं?
देखिए हम लोग तो अब स्टूडियो में आना पड़ता है, मजबूरी है, फैमिली टाइम को भी करते हैं, मगर अब लोगों तक भी बात पहुंचानी है, ये काम करना है, ये हमारा मतलब कर्तव्य है कि हम सब लोगों के सामने आएँ, काम करें, है ना।
इसके अलावा
तो हम लोग भी फिर भी इसमें से मी टाइम निकालते हैं, करते हैं, जितना भी पॉसिबल हो पाता है उतना करते हैं। हाँ, थोड़ा बहुत पहले से ज़्यादा टाइम मिलता है, अब करते हैं किसी तरह से मैनेज करते हैं उसको।
बिल्कुल, तो ये अच्छी बात है और हर चीज़ में अगर आप सकारात्मकता ढूंढेंगे तो आप खुद बहुत ज़्यादा पॉजिटिव एनर्जी से भर जाएंगे, इसलिए इसमें भी ज़रूरत है।
इस टाइम पॉजिटिव एनर्जी की ही ज़रूरत है, है ना, ज़रूरत पॉजिटिव की ही है।
और हरीश जी, आज एक बहुत अच्छी खबर हमारे लिए, हमारे लिए इसलिए क्योंकि ये पत्रकारों के लिए है और कल भी हमने पत्रकारों को लेकर, क्योंकि प्रेस स्वतंत्रता दिवस था कल विश्व, जिसको लेकर हमने तमाम मुद्दे उठाए थे और हमने बोला था कि पत्रकारों को लेकर स्वतंत्रता दिवस तो मनाया जाता है, लेकिन पत्रकार क्या वाकई स्वतंत्र हैं?
जी जी जी।
उन्हें तो फ्रंटलाइन वर्कर्स में भी नहीं रखा गया है, लेकिन UP सरकार की बहुत अच्छी की गई है आज।
बहुत बहुत अच्छी बात। हमारी पहल दो प्रोग्राम में हमने इसको किया था, आवाज़ में भी हमने उठाया था इसको और हमने कल एट नाइन में भी उठाया था इसको और हम लोग इस पर डिस्कशन भी किए हैं काफ़ी बार। और हमारे को एक बहुत खुशी मिल रही है कि हमारे जो पॉइंट्स हमने उठाए थे उनमें काम हुआ और हमारे पत्रकार भाइयों के लिए फ्रंटलाइन की तरफ एक, एक रास्ता खुला है, हमें वैक्सीनेशन फ्री मिल रही है। तो बहुत बहुत बधाई सबको, है ना। इसी तरह के कुछ ना कुछ मुद्दे हम उठाते रहेंगे और हम सब भाई आपस में मिलकर इसको उठाएंगे। और पहल है फ्रंटलाइन वर्कर्स की तरह हम लोगों को भी मिला है कुछ ना कुछ। तो योगी जी का बहुत बहुत धन्यवाद इसके लिए कि उन्होंने हमारी बात को समझा और हमारे सभी लोगों के लिए हमारे कुछ सोचा उन्होंने। बहुत बहुत धन्यवाद इसके लिए योगी जी का।
और बहुत अच्छी पहल है और कहीं ना कहीं कहा जा सकता है कि एक बहुत ही सराहनीय कदम है कि जो पत्रकार हैं जो इन दिनों भीड़ में जा रहे हैं, अस्पतालों में जा रहे हैं, हालांकि पूरी सावधानी के साथ जा रहे हैं, लेकिन नहीं पता कि वो कब कोरोना की चपेट में आ जाए, फिर भी अपनी जान जोखिम में डालकर आप लोगों तक खबर पहुंचा रहे हैं। उनके लिए फ्री वैक्सीनेशन और उसके बाद उनके परिवार के लिए भी मुफ्त में वैक्सीनेशन, ये बहुत बड़ा कदम है और बहुत धन्यवाद हम करते हैं योगी सरकार का। इसके अलावा आज बहुत अच्छा लगा कि हमने पॉजिटिव खबरों के साथ साथ कुछ नेगेटिव खबरें भी दिखाई हैं। हालांकि हमने सोचा कि उसे हम पॉजिटिव तरीके से दिखाएं ताकि लोगों तक जो इन्फॉर्मेशन है वो सही तरीके से पहुंच जाए।
जी। जी बिल्कुल, आज हमारा अच्छा दिन है। हमारे दो पॉइंट्स हमारे बहुत क्लियर हुए हैं बहुत अच्छे से, केजरीवाल सरकार, दूसरा हमारा वैक्सीनेशन। इसी तरह के मुद्दे हम आगे भी लाते रहेंगे और आप भी अपने सुझाव हमें देते रहें ताकि हम कोई ऐसा मुद्दा हमसे छूट ना जाए, क्योंकि हम लोग भी इंसान हैं, काम करते हैं, कुछ ना कुछ छूट जाता है। और हमारे पत्रकार भाई हमारे को कुछ भी, पत्रकार हों या कोई भी हो, कोई भी मुद्दा ऐसा हो जो उठाना चाहिए हम उठाएंगे, उस पर काम करेंगे। तो आज हम इन्हीं मुद्दों के साथ आज विदा लेंगे। कल किसी और नए टॉपिक पे नई आपके कोई सुझाव हो तो हमें दीजिए। आपकी jan ki baat में बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।